नमस्कार दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर केंद्र सरकार ने अगले डेढ़ साल के अंदर 10 लाख गवर्नमेंट जॉब यहाँ पर देने का वायदा किया है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर राज्यसभा में सब कुछ यहाँ पर डिटेल से यहाँ पर बता दिया गया है ऑफिशियल यहाँ पर लेटर के माध्यम से कि भाई किस डिपार्टमेंट में कितनी कितनी पदों पर यहाँ पर भर्ती होने वाली है। तो हम यहाँ पर देखने वाले हैं रेलवे में कितने पदों पर यहाँ पर भर्ती होगी। और दोस्तों टोटल जो भी डिपार्टमेंट है सबका डेटा भी यहाँ पर आ चुका है। और क्या सच में केंद्र सरकार है अगले डेढ़ साल में 10 लाख पदों पर भर्ती देगी, इस वीडियो में यहाँ पर सब कुछ डिस्कस करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, रेलवे भर्ती के लेटेस्ट एंड ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों उसमें टेस्ट लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और टेस्ट सीरीज में स्पेशली जिस गवर्नमेंट एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर Testbook जो है इसके प्लेटफॉर्म पर जो भी गवर्नमेंट एग्जाम होती है सबके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अवेलेबल हैं और मॉडल टेस्ट क्वेश्चन भी अवेलेबल हैं। इसके अलावा सेक्शनल वाइज स्पीड टेस्ट सारे अवेलेबल हैं। तो दोस्तों यहाँ पर Testbook के प्लेटफॉर्म पे चल रहा है फ्लैश सेल 24 घंटे के लिए, जहाँ पे दोस्तों आपको इनके प्लेटफॉर्म पर जो ईयरली सब्सक्रिप्शन है उस पर आपको 20% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक दिया गया है, आप दोस्तों हमारा Coupon Code RK भी इस्तेमाल करके ईयरली सब्सक्रिप्शन मात्र चार सौ रुपये में ले सकते हैं। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक दिया है दोस्तों, वहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ये आपका government India, government of India Rajya Sabha में ये जो प्रश्न यहाँ पर पूछा गया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन नंबर है दो हज़ार एक सौ छियानवे। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर चार अगस्त को दिया गया था। और यहाँ पर देखिए किसके रिगार्डिंग था, recruitment of ten lakh people by government. और यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन पूछा गया था ये श्री संदीप कुमार जो पाठक हैं इन्हीं की तरफ से पूछा गया था। तो उन्होंने पूछा कि will the prime minister be pleased to state, यानी कि क्या प्रधानमंत्री जी नीचे दिए गए प्रश्नों का जवाब देंगे। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न उन्होंने पूछा था कि the department the ministry wise breakdown of the vacancies that are short to be filled by the way of announcement made by the Prime Minister on 14th of June 2022 regarding the recruitment of 10 lakh people by government in mission mode next 1.5 year। तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है कि यहाँ पर अगले डेढ़ साल के अंदर जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 14 जून 2022 को यहाँ पर अनाउंसमेंट किया था कि अगले डेढ़ साल के अंदर 10 लाख वैकेंसी आने वाली है, तो उनको डिपार्टमेंट वाइज और मिनिस्ट्री वाइज ब्रेकडाउन करके बताने की कृपा करेंगे कि भाई किस डिपार्टमेंट में और किस मिनिस्ट्री में कितनी कितनी पोस्ट है। आगे देखिए दूसरा प्रश्न उन्होंने बोला था कि the department the ministry wise breakdown of the recruitment announced circulars notification released by each department ministry as on the date, यानी कि अभी तक अगर किसी मिनिस्ट्री ने है ना अनाउंसमेंट किया हो, कोई सर्कुलर जारी किया हो, कोई नोटिफिकेशन जारी किया हो इसके रिगार्डिंग है ना आज की डेट तक तो वो बताएं। और आगे देखिए the step taken by the government to ensure that recruitment will be undertaken within next 1.5 year. और उन्होंने ये भी पूछा गया कि ऐसा कौन सा स्टेप गवर्नमेंट ले रही है जिससे दोस्तों अगले डेढ़ साल के अंदर आ, सरकार जो है 10 लाख पदों पर भर्ती देगी, तो इसके लिए क्या क्या कदम यहाँ पर उठाए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर सबका आंसर यहाँ पर दिया गया है।
तो यहाँ पर देखिए तीनों प्रश्नों का आंसर यहाँ पर दिया गया है। As per annual report of pay research unit of department of expenditure, the detail of sanction post and the number of position under various ministry department of the central government as one three twenty twenty is annexed. यानी कि जो यहाँ पर हमारा एक्सपेंडिचर डिपार्टमेंट है, यानी कि वेब जो विभाग है, उसकी डिटेल यहाँ पर अनाउंस की गई है और उन्होंने बोला है कि एक तीन दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, एक तीन दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पर जो भी सीटें खाली हैं वो दोस्तों आपको नीचे एनेक्सर नंबर दिया गया है उसके अंदर आपको बताई गई हैं। आगे देखिए, however filling up post in the central government is responsibility of the concerned ministry. और ये जो पोस्ट है इनको भरने की जो जिम्मेदारी है वो उनसे संबंधित जो मिनिस्ट्री है या डिपार्टमेंट है उनकी है। और इट इज़ कंटिन्यूस प्रोसेस, और ये इसकी जो प्रोसेस है यहाँ पर चल रही है। Vacancies in various ministries department of the central government their attached subordinate office arise due to retirement, promotion, resignation और डेथ। जो आपकी सीटें खाली होती है ना, जो वैकेंसी होती है किसी भी डिपार्टमेंट में किसी मिनिस्ट्री में, है ना, वो किस वजह से होती है? या तो आपके रिटायरमेंट हो जाता है, प्रमोशन हो जाता है। मान लीजिए कोई अठारह सौ पे ग्रेड की पोस्ट है, उसको मान लो उन्नीस सौ में प्रमोशन दे दिया, दो हज़ार में दे दिया, तो ये पोस्ट तो खाली हो गई ना, तो इस प्रकार से खाली हो जाती है। कोई अपना रिजाइनेशन दे देता है, है ना, त्याग पत्र या डेथ हो जाती है, इस वजह से यहाँ पर पोस्ट है यहाँ पर वैकेंट हो जाती है। All ministry department of the central government have been asked to take action in the mission mode of filling up the vacant post in the bound manner. और यहाँ पर देखिए सभी मिनिस्ट्री जो है उनको यहाँ पर आदेश दिया गया है, है ना, all the ministry of the central government has been asked, उनको बोला गया है कि वो इसके बारे में नेसेसरी स्टेप ले ताकि जो हमने मिशन रखा है, ये जो वैकेंसी इनको अगले डेढ़ साल में वो यहाँ पर टाइम पे हो पाए। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये लिस्ट यहाँ पर दी गई है कि किस मिनिस्ट्री में यहाँ पर कौन कौन सी सीटें यहाँ पर वैकेंट हैं। तो देखिए यहाँ पर आप इस लिस्ट को हमारे telegram group से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखेंगे इधर आपको मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट दिख रहा है। यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ सैंक्शन पोस्ट है ना, यानी कि टोटल कितनी सैंक्शन पोस्ट है। और यहाँ पे आप यहाँ देखेंगे टोटल में, है ना, ये आप टोटल में देखेंगे टोटल जो पोस्ट है वो कितनी है, है ना। और यहाँ पर ये देखिए ये तो आपकी टोटल पोस्ट है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए number of person in the position, यानी कितने सीटें वर्तमान में भरी हुई है, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए ये थोड़ा सा और मैं जूम आउट कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप फर्स्ट मिनिस्ट्री देखेंगे एग्रीकल्चर और रिसर्च एंड एजुकेशन, तो यहाँ पर देखेंगे केवल आपके 54 सीटें थी और इनमें से दोस्तों 41 ही भरी हुई है। तो आप सोच सकते हैं कितनी सीटें यहाँ पर वैकेंट है। उसी प्रकार से सभी मिनिस्ट्री के आप देख सकते हैं। तो अगर हम सबसे पहले ओवरऑल देखते हैं, टोटल सीटें यहाँ पर कंसिडर करते हैं, तो यहाँ पर देखिए टोटल जो सीटें हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कितनी जॉब अवेलेबल है वो आपके हैं आपके चार लाख पैंतीस हज़ार दो सौ तीन, और उनमें से वर्तमान में दोस्तों तीन लाख वो आपके तीस लाख पचपन हज़ार आठ सौ छिहत्तर, यानी कि अप्रोक्सीमेटली आपके दस लाख सीटें यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास इस समय खाली हैं। अब देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं रेलवे की, क्योंकि देखिए मिनिस्ट्री बहुत सारी है और हम स्पेशली यहाँ पर रेलवे की बात कर लेते हैं कि रेलवे के अंदर कितनी यहाँ पर सीटें वैकेंट हैं। तो यहाँ पर आप देखिए रेलवे के अंदर, यहाँ पर देखिए ये मैंने आपके सामने ये कर लिया जूम। यहाँ पर देखिए रेलवे में जो टोटल वैकेंसी है वो टोटल जो है पंद्रह लाख चौदह हज़ार सात कर्मचारी रेलवे में कार्य कर सकते हैं मैक्सिमम, लेकिन वर्तमान में केवल बारह लाख बीस हज़ार चौंसठ कर्मचारी काम कर रहे हैं, यानी कि अप्रोक्सीमेटली आप देखेंगे तो रेलवे में तीन लाख पद यहाँ पर खाली हैं। और ये जो डेटा है कब का है, अभी आपको बताया था, ये जो डेटा है वो आपका मार्च 2021 का है, ठीक है। तो मार्च 2021 के बाद में रेलवे में कोई आपको पता है कोई भर्ती आपकी आई नहीं है, पहले की भर्ती है। अब देखिए यहाँ पर आप देखेंगे तो एक चीज़ आपको क्लियर होगी, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि 2019 का जब इलेक्शन हुआ था ना, तब उस समय जो रेल मंत्री थे, है ना, पीयूष गोयल, उन्होंने भी ये बोला था कि रेलवे में अगले चार साल के अंदर, है ना, चार लाख वैकेंसीज आएंगी अगले चार साल के अंदर, या आप मान के चलिए कि अगले पाँच साल के अंदर, यानी इलेक्शन 2024 तक चार लाख वैकेंसीज की उन्होंने बात करी थी। और देखिए उनमें से आप देखिए एएलपी टेक्नीशियन की भर्ती उन्होंने निकाली, ठीक है। इसके अलावा ग्रुप डी 2018 निकाली, देखो एएलपी टेक्नीशियन इन्होंने निकाल दी, एएलपी टेक्नीशियन, और इसके अलावा ग्रुप डी में बासठ हज़ार के समथिंग पद थे, इसमें चौंसठ हज़ार के आसपास थे। जेई वगैरह की भी निकाली इन्होंने, ठीक है, और मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी, तो आप मान के चले कि उन्होंने लगभग एक पॉइंट पाँच लाख भर्तियाँ आपके दे दी, ठीक है, ऑलरेडी। इसके अलावा वर्तमान में आपके ग्रुप डी के एक लाख पदों पर भर्ती चल रही है, तो एक पॉइंट पाँच लाख ये, यानी कि आपके तीन लाख पदों पर भर्ती हो गई है। तो मेरे हिसाब से अप्रोक्सीमेटली रेलवे के पास अभी भी एक लाख के आसपास पद यहाँ पर खाली हैं, जो डेटा यहाँ पर दिया गया है। और ये जो डेटा है ना, अब इसमें आप देखोगे तो इसमें तो आपको दिखेगा क्लियरली कि तीन लाख पदों पर भर्ती है, लेकिन ये डेटा कब का है, डेटा देखिए, डेटा आपका देख लीजिए यहाँ पे कि ये जो डेटा है वो दोस्तों एक मार्च का है। अब एक मार्च के बाद में देखो सीटें तो अकाउंट कर ली, लेकिन जो वर्तमान में जो प्रोसेस चल रही है वो तो आपके काउंट होगी ना भाई। तीन लाख भर्तियाँ हैं, है ना, कब, एक मार्च को, लेकिन एक मार्च के बाद जो भर्तियां निकले इनकी ज्वाइनिंग तो होगी ना। करंट में आपको पता है कि एनटीपीसी और आपके ग्रुप डी के अंदर अप्रोक्सीमेटली 1.4 लाख वैकेंसीज इस समय चल रही हैं, है ना। तो इस हिसाब से देखें तो आपके अप्रोक्सीमेटली डेढ़ लाख वैकेंसी है। और अगर पीयूष गोयल का जो अगर हम देखें उस उस समय का वक्तव्य, तो उस हिसाब से रेलवे में एक लाख के आसपास पदों पर भर्ती है। तो मान के चलेगा रेलवे में आ, एक से और डेढ़ लाख के बीच यहाँ पर भर्तियाँ आ सकती हैं। बाकी ये जो प्रोसेस है बोल रहे हैं कि जल्दी होगी, तो वो भी देख लेते हैं कि जो प्रोसेस यहाँ पर कब होगी, लेकिन तीन लाख अलग से नहीं आएंगे, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। वर्तमान में जो एक लाख तीन एक लाख तीन हज़ार जो ग्रुप डी की वैकेंसी चल रही है वो भी इसी के अंदर इंक्लूड है, और आपके एनटीपीसी की जो आपके पैंतीस हज़ार के आसपास जो भर्तियाँ हैं वो भी दोस्तों इसी के अंदर इंक्लूड है, ये आपको ध्यान रखना होगा क्योंकि इनकी अभी ज्वाइनिंग चल रही है, ये फिनिश नहीं हुई है, इसलिए इसी के अंदर काउंट होगी। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आप तैयारी अपनी कीजिए, जो भी यहाँ पर रेलवे की तैयारी कर रहे हैं और जिनकी अभी एज नहीं हुई है या अभी हुई है, जब दो हज़ार उन्नीस में भर्ती आई थी तब उनकी एज नहीं हुई थी, तो दोस्तों आपके पास टाइम है, आप अभी से तैयारी करना शुरू कीजिए। रेलवे में आ, बहुत सारी वैकेंसीज आएंगी, और मेरा अनुमान है कि आपके एएलपी की वैकेंसी ज़रूर आएंगी, है ना, एएलपी टेक्नीशियन की, क्योंकि ये देखिए 2018 में आई थी और एएलपी की इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है कि दोस्तों यहाँ पर रिप्लेसमेंट पैनल यहाँ पर बार बार जारी किए जा रहे हैं। इसके अलावा ग्रुप डी की भी यहाँ पर जो भर्ती है यहाँ पर आएगी, तो ये जो दो पद हैं ये तो आपके आएंगे आएंगे, तो इसके लिए आप तैयारी कीजिए। बाकी जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा कितनी कितनी वैकेंसी आएंगी। बाकी दोस्तों इस साल के एंड तक मुझे लगता है कि आपको ये जो सब सब चीज़ें हैं आपको पता लग जाएगी कितनी कितनी वैकेंसी किस डिपार्ट वो आपके रेलवे में है और किस किस पोस्ट की है। ये मेरे को लगता है इस साल के एंड तक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट आएगा आपको सबसे पहले हमारे चैनल मिल जाएगा। तो telegram group को और यूट्यूब चैनल को दोनों को आप सब्सक्राइब करके रखिएगा। वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।